सबको नमस्कार। आज सुबह प्रधानमंत्री जी ने 3 मई तक के लिए LockdownExtended कर दिया है। हम जानते हैं कि पूरे दुनिया के अंदर कोरोना की वजह से कितना भारी संकट आया हुआ है। कई देशों में हजारों हजारों लोगों की जान चली गई है। हमारे देश में अभी ये धीरे धीरे फैलने लगा है। हमारे देश में अभी कोरोना चारों तरफ नहीं फैला है। उसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि हमारे देश में समय रहते 24 मार्च को 21 दिन के लिए लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया। आज वो 21 दिन पूरे हुए। आज हम देख रहे हैं कि अगर अभी कोरो लॉकडाउन को ख़त्म कर दिया और सारी चीज़ें चालू कर दी तो पूरे देश में कोरोना फिर फैल जाएगा। हमारी जान ही चली जाएगी, हमारे परिवार वालों की जान चली जाएगी, कई लोग बीमार हो जाएंगे, चारों तरफ महामारी फैल जाएगी। हमारी जान को बचाने के लिए, देश को बचाने के लिए आज इस लॉकडाउन को एक्सटेंड किया गया है 3 मई के लिए। अब अगर हम अगले कुछ दिनों तक अनुशासन नहीं रखेंगे, अगर हम अगले कुछ दिन अपने अपने घरों में नहीं रहेंगे, तो ये जो 21 दिन की हमारी तपस्या थी ये भी ख़राब हो जाएगी। इसलिए मेरी हाथ जोड़ के आप सब लोगों से विनती है कि थोड़ा सा 3 मई के लिए और हम अनुशासन बनाए रखते हैं। पिछले 21 दिन में आप सब लोगों ने बहुत बढ़िया तरीके से अपने घर में रह के अनुशासन बना के रखा। अभी 3 मई तक अपने को और अनुशासन बना के रखना है। मैं समझ सकता हूँ आप बहुत तकलीफ़ से गुजर रहे हैं, मैं समझ सकता हूँ बहुत सारे लोगों को बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन ये हमारे लिए ज़रूरी है, हमारे घर के परिवार के लोगों की ज़िंदगी की बात है। तो कुछ लोग हो, हो सकता है अफवाहें फैलाएं। आप में से कई लोग हैं जो दिल्ली में बाहर से आके, कोई यूपी से आके रह रहे हैं, कोई बिहार से आके रह रहे हैं, कोई हरियाणा से आके रह रहे हैं, दूसरे राज्यों से आके दिल्ली के अंदर रह रहे हैं। आप में से कुछ लोग हैं हो सकता है जो कि अपने घर गांव वापस जाने के लिए बहुत ज़्यादा बेचैन हैं। मेरी आप सब लोगों से हाथ जोड़ के विनती है, 3 मई तक रुक जाइए। अभी अपनी बेचैनी को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए। अभी आप घर जाने की जल्दबाजी मत कीजिए, नहीं तो अगर पूरे देश के अंदर अफरा तफरी मच गई तो मुश्किल हो जाएगी। अगर आपको किसी भी चीज़ की कमी है, हम हैं, मैं हूँ, मैं आपको आश्वासन दिलाना चाहता हूँ। अगर खाने की कमी आ रही है, हमने खाने का बहुत इंतज़ाम कर रखा है, इतना इंतज़ाम कर रखा है कि किसी चीज़ की कमी नहीं है। हम आपको खाने की, दवाइयों की, सब चीज़ों की, सब चीज़ों की व्यवस्था कर, कर रहे हैं। हम लोग बहुत लोगों को खाना खिला रहे हैं, खूब राशन पहुंचा रहे हैं। अगर किसी चीज़ की आपके घर में कमी हो हमें बताइए, हम आपके घर पहुंचा देंगे, लेकिन प्लीज़ अभी अपने घर में रहिए।
इस वक्त बहुत लोग आपको अफवाह फैलाने की कोशिश करेंगे। कोई कहेगा मैं आपको आपके गांव पहुंचा दूंगा, इतने पैसे दे दो। कोई नहीं पहुंचा सकता, किसी के चक्कर में मत आ जाना। कोई कहेगा फलानी फलानी जगह पे डीटीसी की बसें खड़ी हैं, चलो। कोई डीटीसी की बसें कहीं नहीं जा रही, ले जा रही किसी को, किसी की अफवाह में मत आना। कोई कहेगा फलानी जगह चलो, वहाँ से बसें चलने वाली हैं, यूपी गवर्नमेंट की बसें चल रही हैं, उस गवर्नमेंट की, फलानी गवर्नमेंट की बस, बसें चल रही हैं। कोई बसें कहीं नहीं चल रही हैं, किसी की अफवाह में मत आना, नहीं तो दुर्गति होएगी सबकी, आपके पूरे परिवार की दुर्गति होएगी अगर सबको लेके निकल गए तो। अभी चारों तरफ अफवाह फैल, फैल, फैला, फैलाई जाने की कोशिश की जाएगी, किसी अफवाह में मत आना। शांति से अपने घर में रहिए, जहाँ हैं वहीं रहिए। आपको अगर किसी चीज़ की कमी है, आप हमारे ऊपर भरोसा कीजिए, हम सारी चीज़ों की व्यवस्था हमने की हुई है। अगर किसी चीज़ की कमी है हमें बताइए, हम आपकी चीज़ों को पूरा करेंगे। लेकिन इस वक्त पूरे देश को एकजुट होके तीन मई तक इस लॉकडाउन को सफल बनाना है। हमें अपने देश को बचाना है, अपने परिवार को बचाना है, अपनी सबकी ज़िंदगी का सवाल है।